जय Hind students, welcome back again. This is Divyanshu Pandey. Indian Army ने SSC Tech Men 61st and SSC Tech Women 62 की नोटिफिकेशन रिलीज कर दी है। तो आज के सेशन में हम ये जानेंगे कि इनसे related important dates, education qualification, age limits और एसएसबी आपकी कब से शेड्यूल की जाएंगी, इन सभी के बारे में आज की इस क्लास में हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं इस सेशन की। SSC Tech entry, जिसको हम Short Service Commission Tech entry कहते हैं, जितने भी हमारे मेल और फीमेल engineering graduates हैं वो इस आपके कोर्स के लिए एलिजिबल रहा करते हैं। और इस बार अक्टूबर 23 कोर्स के लिए Indian Army ने अपनी नोटिफिकेशन आपकी इस कोर्स से रिलेटेड जारी कर दी है। तो कोर्स का नाम आपका मेन 61st and women 32nd आपका रहने वाला है। इंपॉर्टेंट डेट्स देख लें तो एप्लीकेशन आपके इलेवेंथ जैन 23 से स्टार्ट हो चुके हैं और नाइन्थ फेब 23 को इसकी आपकी लास्ट डेट रहने वाली है। आप सभी के क्वेश्चंस ये भी रहते हैं कि एसएसबी डेट्स कब आएंगी और कब से शेड्यूल की जाएंगी। जैसे ही आपका कट ऑफ बनता है उसके बाद आपको कॉल अप लेटर भेजा जाता है और जून जुलाई 23 में आपकी एसएसबी डेट्स आपकी ईमेल आईडी पर सेंड कर दी जाती हैं। इसका मेरिट लिस्ट आपका अगस्त सितंबर के बीच में आ जाएगा और आप ज्वाइनिंग डेट यानी कि ट्रेनिंग एकेडमी में आप अक्टूबर से चले जाओगे और 49 वीक्स लगभग एक साल की ट्रेनिंग के बाद आप सभी हमारे भारतीय थल सेना में as a Short Service Commission officer की तरह आप सर्विस दोगे। इसलिए SSBCrackExams ने आप सभी डिफेंस एस्पिरेंट्स के लिए SSB interview online courses इस SSC Tech 50, 61 and 32nd women course के लिए आपकी जारी भी कर दिए हैं, जहां पर आप सभी इस बैच में अपना एडमिशन लेकर अपने आने वाले SSB interview की तैयारी बेहतर कर सको। और हम सभी जानते हैं कि जो SSC Tech की एसएसबी सेंटर्स होते हैं वो मेनली आपके इलाहाबाद, भोपाल, बेंगलोर और आपके कपूरथला में रहते हैं। आप अपने एसएसबी सेंटर्स को नहीं बदल सकते हो, लेकिन आप अपने अकॉर्डिंग अपने एसएसबी डेट्स बिल्कुल चुन सकते हो, क्योंकि 7 डेज का मौका हमारे Indian Army देती है कि आप अपनी स्पेसिफिक एसएसबी की डेट्स सेलेक्ट कर सको। बात कर लेते हैं एज लिमिट की। तो इस बार के नोटिफिकेशन में जो एज लिमिट दी गई है हमारे मेल और फीमेल कैंडिडेट्स के लिए तो 20 से 27 इयर्स की है। और आप जब एलिजिबल इस अप्लाई कर रहे हो तो फर्स्ट ऑफ अक्टूबर को इसको मानकर, बेस मानकर कहा गया है। कोई भी कैंडिडेट सेकेंड अक्टूबर 1996 के पहले उसकी डेट ऑफ बर्थ और फर्स्ट अक्टूबर ट्वेंटी टू थाउजेंड थ्री के बाद की बर्थ ऑफ डेट उसकी नहीं होनी चाहिए। Both dates are the inclusive dates. ठीक है, इस आपके कोर्स में विडोज ऑफ डिफेंस पर्सनल भी इसमें शामिल होती हैं, जिनकी मैक्सिमम आपकी एज 35 इयर्स होती है, एज ऑन फर्स्ट अक्टूबर 23 रहनी चाहिए। तो अगर आप इस एज लिमिट की क्राइटेरिया में हैं तो आप बिल्कुल एलिजिबल हैं इस बार की एसएससी टेक की एंट्रीज के लिए। एजुकेशन क्वालिफिकेशन देखें तो देखिए इंजीनियरिंग आपके ग्रेजुएट्स को लिया जाता है। अगर आप अपने फाइनल ईयर में हो और आपका डिग्री कोर्स फर्स्ट ऑफ अक्टूबर 23 का 3 तक आपके पास पूरे ऑथेंटिक प्रूफ आ जाते हैं, यानी कि आपको जो फाइनल आपकी डिग्री मिलती है वो आ जाती है, तभी आप इसके लिए अप्लाई करिएगा और अपने OTA Chennai एकेडमी तमिलनाडु में वहां पर जाकर अपना कोर्स कमेंस करिएगा। SSC W non tech non UPSC, तो उनके लिए ग्रेजुएशन किसी भी आपके डिसिप्लिन में हो सकता है, या फिर अगर आपने टेक में जा रही हो, बी बीई या फिर बीटेक हो, किसी भी आपके इंजीनियरिंग स्ट्रीम में, तो आपकी आपको बस ध्यान ये रखना है कि आपका कोर्स जो है फर्स्ट ऑफ अक्टूबर 23 तक पूरा कमेंस हो जाए और आप अपने जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं वो इस डेट तक सबमिट कर दें। वैकेंसीज देखते हैं क्योंकि काफ़ी क्वेश्चंस रहता है। इस बार 200 प्लस की वैकेंसीज हैं, जहां पर SSC Tech sixty first men course के लिए टोटल 175 आपकी वैकेंसीज अलॉट की गई हैं। वहीं फीमेल्स के लिए 14 वैकेंसी और विडोज ऑफ डिफेंस पर्सनल के लिए दो। इसमें आपका एक टेक की है और एक नॉन टेक की है, तो एक आपकी B BTech in any tech streams और दूसरा आपकी ग्रेजुएशन इन एनी डिसिप्लिन। और इनकी जो आप की एज लिमिट रहती है मैक्सिमम 35 ईयर्स है इस बार एज ऑन फर्स्ट अक्टूबर 2023 के लिए। इंटरव्यू इंस्ट्रक्शंस देखें तो सबसे पहले आप क्या करते हो, अपने आप को इनरोल करवाते हो, एप्लीकेशन फॉर्म भरते हो, फिर आर्मी खुद से अपनी एक कट ऑफ डिसाइड करती है, जिनको उस कट कट ऑफ के कैटेगरी में लेती है, फिर उनका जो है आपका एडमिट कार्ड यानी कि कॉल अप लेटर आपके मेल आईडी पे भेजती है। फिर आपका SSB Interview आपका शुरू होता है। SSB Interview का प्रोसीजर देख लें तो सबसे पहले आपके स्क्रीनिंग टेस्ट होगा, फर्स्ट डे जिसको कहते हैं, जिसमें ऑफिसर इंटेलिजेंस रेटिंग टेस्ट और picture perception and description test conduct किया जाता है। जो भी candidates whether they are male और फीमेल आपकी स्क्रीनिंग टेस्ट में स्क्रीन इन हो जाएंगे तो वो रेस्ट ऑफ फोर डेज जो रहेंगे वहां पर स्टे करेंगे, जो स्क्रीन आउट हो जाएंगे वो वहीं से अपने घर चले जाएंगे। फिर आपका साइकोलॉजिकल टेस्ट जिसमें second day TAT, WAT, SRT, SDT, TAT thematic apperception test, WAT word association test, SRT situation reaction test और SDT self description test, ये आपके सेकंड डे होगा। फिर आपका दूसरे, तीसरे या चौथे दिन कभी भी आपका पर्सनल इंटरव्यू हो सकता है और फिर तीसरे चौथे दिन आपका ग्रुप टास्क कंडक्ट किया जाता है, जिसमें आपका जीडी, जीपी, लेक्चरेट और जितने भी आपके अदर आउटडोर इंडोर जीपी टास्क होते हैं उसको कंडक्ट करवाया जाता है। और फिफ्थ डे आपका कॉन्फ्रेंस डे होता है, इसमें आपको कुछ नहीं करना रहेगा। आप जो चार दिन तक आपने एग्जाम दिया हुआ है उसका एक इवेल्यूएशन किया जाएगा और उसी फिफ्थ दिन आपका जो है रिजल्ट अनाउंस कर दिया जाएगा। जो भी कैंडिडेट आपके रिकमेंड हैं वो स्टे करेंगे मेडिकल के लिए, जो आपके कॉन्फ्रेंस आउट हो जाएंगे वो वहीं से घर अपने रवाना हो जाएंगे। 15 OLQs की बात कर लें, क्योंकि इसी ऑफिसर लाइक क्वालिटीज पर आपका सिलेक्शन किया जाता है। So there are 15 OLQs like effective intelligence, ठीक है, इंटेलिजेंस आपके अंदर होना चाहिए तभी आप बेहतरीन तरीके से वहां पे परफॉर्म कर पाओगे। रीजनिंग एबिलिटी होनी चाहिए, क्या चीज आपकी दी जा रही है, कैसे आपको बिहेव करना है, कैसे उस सोल्यूशन को जो है लॉजिकल आपको सॉल्व करना है। ऑर्गेनाइजिंग एबिलिटी, आपके पास काफी ऑब्जेक्ट्स दिए रहेंगे, मैन और मटेरियल आपके रिसोर्सेस रहेंगे, तो आप उसको ऑर्गेनाइज सही ऑर्डर में कैसे कर पा रहे हो। पावर ऑफ एक्सप्रेशन, लीडर की सबसे बेहतरीन क्वालिटी ये होनी चाहिए कि वो अपने मन में चल रहे विचारों को सामने कैसे प्रकट करता है, यानी कि वो अपने थॉट्स को कैसे एक्सप्रेस कर पाता है जिससे कि उसके ट्रूप्स, उसके सबऑर्डिनेट्स उससे प्रभावित हो सकें। सोशल एडाप्टेबिलिटी होनी चाहिए, किसी भी एनवायरनमेंट में आप अपने आप को एडजस्ट कर सको, कोऑपरेट कर सको लोगों से और वहाँ के टीरेन से। सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी, जो भी आपको टास्क दिया जाए उसके लिए आप रिस्पॉन्सिबल और अकाउंटेबल दोनों ही रहें। इनिशिएट, जो भी हमारा लीडर रहता है आर्म फोर्सेस में हमेशा आगे बढ़कर इनिशिएटिव लेता है जिससे कि उसका करेज शो होता है। सेल्फ कॉन्फिडेंस, सेल्फ कॉन्फिडेंस आपका तभी आ सकता है जब आप खुद पर तैयारी करे रहो, और ये तैयारी SSBCrack एग्जाम का SSB interview online course में आपको प्रोवाइड करवाई जाती है। स्पीड ऑफ डिसीजन आपके पास होना चाहिए, ऐसा नहीं कि आप, आपने काफ़ी लंबा समय ले लिया है तब तक जो है काफ़ी कुछ घटित हो चुका है, तो इसलिए स्पीड ऑफ डिसीजन भी हो, एक्यूरेट आप डिसीजन लें। Ability to influence the group, liveliness, हमेशा जिंदा दिल रहो, डिटर्मिनेशन, करेज और स्टेमिना। तो ये आपके 15 OLQs रहते हैं। और जो हमारे कोर्सेस SSBCrack एग्जाम चला रहा है वहां पर आपको 1 ईयर का फुल एक्सेस भी दिया जाता है। डेली बेस पर आपकी क्लास भी कंडक्ट होती है जिसमें आप इनरोल होकर अपनी तैयारी बेहतर कर पाओगे। SSB interview के अलावा SSBCrack एग्जाम आपके रिटर्न कोर्सेज जैसे NDA, CDS, MNS, Territorial Army, AFCAT, CAPF इन सभी को रन कर रहा है। और इनरोल होने से पहले आप सभी डिफेंस एस्पिरेंट इस वॉरियर 10 कोड का यूज कर लें जिससे कि आपको 10% का फ्लैट डिस्काउंट मिलता जाए। जय हिंद एंड बेस्ट ऑफ लक।
अगर आप एक डिफेंस एस्पिरेंट हैं और SSB interview, NDA, CDS, AFCAT जैसे एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप SSBCrackExams के कोर्स को चेक करना ना भूलें। आप हमारी लर्निंग एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं।